और मैं आज बनाने जा रही हूँ सूजी का हल्वा और आप दी देखिएगा कैसे बना रही है और यह मैंने लिया एक लोटे में पानी और यह थोड़े से लिये हैं बदाम और बदाम को मैंने ऐसे क्रश कर लिया है और यह एक कोटोरी सूजी एक कोटोरी चीनी और यह फूड कलर और यह मैं डालने जा रही हूं घी और दो चम्मच डालूंगी भर बढ़के मैं घी ज्यादा ही डलता है और ज्यादा घी डाला हुआ अच्छा लबता है और यह गी मेरी एक तम मेल्ट हो गई है और अच्छे से पी गरम हो गया है अब इसमें डालती हूं मैं सूजी अच्छे से हम भूजेंगे जब तक कर इसी यह गोल्डन ब्राउमी ना हो जाए बस इसके ऐसे चलाते रहना है ने तो यह नीचे लग सकता है कि अब इसके इसको इतना ही ब्राउन करना हमें इसका कच्छापन सारा खतम हो गया है और उपर से हम डालेंगे थोड़े से बादाम अभी इसको मिला देते हैं अच्छे से और ये जैसे शादियों में बनता है न हलवा गाश्य सेम वैसा ही बनेगा अब डाल देते हैं हम चीनी चीनी बाकी आप अपने स्वाद के हिसाब से भी डाल सकते हैं कम मीठा कर सकते हैं और इसी में डालोंगी में थोड़ा सा फूड कलर अब डाल देती हूं पानी और यहां पर मैंने कोई जर्म पानी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया है, बैस ऐसे ही डाला है नॉर्मल पानी, इसको मिला पे रहना है, इसको अच्छे ही अच्छे से मिला के जाएं, इसको अच्छे से मिला के जाएं, हमारा हल्वा, रेडी, है ना कितना असान है, और कितनी जल्दी बन गया है और दीखेगा इस हमारा हल्बा हो गया है एककम से रेडी अभी हमको धम गयास बन कर देते हैं अभी हमारा हल्बा है रेडी और देखिये मेरा हल्बा हो गया है से रेडी हेलो गयास कैसे है आप सब हो और आप सब ठीक हो मैं भी ठीक हो इदर देखिये मेरी सानवी इसको कोई प्याल नहीं कर रहा है हाँ कोई प्यान नहीं कर रहा है अच्छा हाई गाइज बोला किसी दे लो फ्लाइंग किसी और और मेरे मम्य कर रहे हैं याप पर सूट तरपाई कर रहे हैं मैंने सूट स्टीच किया था दीडी का सो उसी को मम्य तूपाई कर रहे हैं मम्य दिखा दो थोड़ा सूट और मैं थोड़ा थोड़ा बहुत क्या अपने मतलब पहनने के सारे सूट मैं खुद ही स्टीच करती हूं मेरी मम्य के भी मेरे भी मेरी सासू मा के यह रिखिए अज़ा तुमको भी दिखाना आपको भी दिखाना यह देखिए और इसे देखिए यह अकेला खेल रहा है इसके साथ खेलने वाला कोई नहीं है अब बो लाइक करो शब्सक्राइब करो और शेर करो बाइ झाल कर दो झाल झाल झाल